हेलो चिल्ड्रन, आज ट्रांसलेशन में हम 71 टू 85 वर्ब्स को हिंदी और इंग्लिश में पढ़ेंगे और उनके मतलब को भी समझेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट फाइव वर्ब्स हमारे हैं फ्लोट तैरना, फ्लो बहना, फ्लाई उड़ना, फॉलो पीछा करना, फॉर्म रूप या आकार देना। तो चलिए एक बार इनकी स्पेलिंग्स को देखते हैं, फिर इनके मतलब को समझेंगे। F L O A T float, float मतलब होता है तैरना। F L O A T float, float मतलब तैरना। Next is F L O W flow, flow मतलब क्या होता है? बहना। F L O W flow, flow मतलब बहना। अगला है F L Y fly, fly मतलब उड़ना। F L Y fly, fly मतलब उड़ना। F O double L O W follow पीछा करना। F O double L O W follow पीछा करना। और अगला है form, F O R M form मतलब रूप या आकार देना। F O R M form, form मतलब होता है रूप या आकार देना। फ्लोट, फ्लोट मतलब तैरना। ये हम तब यूज़ करते हैं जब हम किसी नॉन लिविंग थिंग के बारे में बात करते हैं, जैसे कि लकड़ी है, कोई टेबल है, कोई बोट है। जब ये चीज़ें पानी के ऊपर तैरती हैं तब हम बोलते हैं they are floating. Flow मतलब होता है बहना। अब आप कहेंगे कि ब्लो मतलब भी बहना होता है, तो फ्लो हम यूज़ करते हैं लिक्विड थिंग के लिए, जो चीज़ तरल रूप में होती है, जैसे कि पानी है, जूस है या चाय है। ये चीज़ें जब फैलती हैं और बहती हैं तब हम यूज़ करते हैं फ्लो, और ब्लो हम यूज़ करते हैं एयर के लिए। फ्लाई उड़ना, ये तो आप समझ ही गए होंगे। जब हम किसी चीज़ को उड़ाते हैं, लाइक बर्ड्स हैं अपने आप उड़ती हैं, काइट है हम उड़ाते हैं, तब हम फ्लाई यूज़ करते हैं। फॉलो पीछा करना, फॉलो पीछे करने का मतलब है या तो किसी व्यक्ति का पीछा करना या किसी व्यक्ति की बातें या उसकी अच्छाइयाँ हमको अच्छी लगीं और हम उसकी तरह बनने के लिए उनकी अच्छाइयों को अपनाकर उसका पीछा करने लगे, मतलब उसका अनुसरण करने लगे, उसकी हैबिट्स को अपनाकर उसकी तरह बिहेव करने लगे, तब हम बोलते हैं फॉलो मतलब पीछा करना। फॉर्म रूप या आकार देना, किसी भी चीज़ को, जैसे कि कुम्हार होता है वो मिट्टी को रूप देकर एक किसी मटके में या किसी कुल्हड़ में या किसी दीपक के शेप में बना देता है, तो ये होता है फॉर्म या आकार देना। नेक्स्ट फाइव है फुलफिल पूरा करना, गेट पाना या प्राप्त करना, गेट इन चढ़ना, गेट ऑफ उतरना, गेट अप उठना। एक बार इनके स्पेलिंग्स याद कर लेते हैं, उसके बाद इनके मतलब को समझेंगे। F U L F I double L fulfil पूरा करना।
F U L F I double L fulfil पूरा करना। G E T get get मतलब पाना या प्राप्त करना। G E T get get मतलब क्या होता है? पाना या प्राप्त करना। G E T get I N in get in चढ़ना। G E T get I N get in चढ़ना। G E T O double F get off get off मतलब उतरना। G E T O double F get off get off मतलब क्या होता है? उतरना। और G E T U P get up get up मतलब होता है उठना। चलिए अब इनके मतलब को समझते हैं। F U L F I L fulfil मतलब पूरा करना। अब ये पूरा करना हमारा कंप्लीट से थोड़ा अलग है। इसका मतलब ये होता है कि पहले से हमने जो सोच कर रखा हुआ है, जब वो चीज़ हम पूरी कर लेते हैं या उस चीज़ को हम पा लेते हैं, तब हम बोलते हैं फुलफिल। जैसे कि कोई व्यक्ति है, उसने बचपन से सोच रखा है कि उसको डॉक्टर या इंजीनियर या कोई सिंगर बनना है, और जब बड़े होकर उसने अपने इस लक्ष्य को पूरा कर लिया, प्राप्त कर लिया, तो वह बोलेगा आई फुलफिल्ड माई ड्रीम, मैंने अपने सपने को पूरा कर लिया। अंडरस्टूड? गेट मतलब होता है पाना या प्राप्त करना। एग्जाम्पल के फॉर्म में अगर मैं आपको समझाऊं कि जो शीप होते हैं उनसे हम क्या पाते हैं, उनसे हम वूल पाते हैं, ऊन पाते हैं। तो ये तो हो गया पाना। और गेट मतलब होता है प्राप्त करना। जैसे कि मम्मी ने आपको कोई गिफ्ट दिया तो वो गिफ्ट आपको प्राप्त हुआ, you got a gift, तो ये होता है प्राप्त करना। गेट इन चढ़ना मतलब किसी भी जगह पर जाना, किसी भी जगह पर पहुंचने के लिए हम गेट इन का यूज़ करते हैं। फॉर एन एग्जाम्पल अगर मैं बोलूँ कि हम जब बस के अंदर जाते हैं तो हम क्या बोल सकते हैं कि I get in to the bus, I get in to the bus. और उसी प्रकार होता है गेट ऑफ, तो ये इसका अपोजिट हो गया। जब हम उतरते हैं वहाँ से तो हम यूज़ कर सकते हैं कि गेट ऑफ। गेट अप का मतलब क्या होता है? उठना। हम जिस पोजीशन में बैठे हुए हैं, लेटे हुए हैं या कुछ भी काम कर रहे हैं, उस पोजीशन को छोड़कर जब हम चेंज करते हैं पोजीशन, तब हम बोलते हैं कि गेटअप किया हमने। जैसे कि हम आपसे बोलते हैं ना स्कूल में जब आप चेयर पर बैठे होते हैं कि get up from your chair, तो अपनी चेयर से उठ जाओ। या आप सो रहे होते हैं तो मम्मी आपको उठाती हैं, तो इसको भी हम बोल सकते हैं कि गेटअप। तो ये हमारे वर्ब्स थे, फाइव वर्ब्स। आगे के देखते हैं। गिव देना, गो जाना, ग्रो बढ़ना, गार्ड रखवाली करना, हैव रखना। G I V E give, give मतलब देना। G I V E give, give मतलब देना। जी ओ गो, गो मतलब जाना। G R O W grow, grow मतलब क्या होता है? बढ़ना। G R O W grow, grow मतलब बढ़ना। G U A R D guard, guard रखवाली करना। G U A R D guard, guard मतलब क्या होता है? रखवाली करना। H A V E have, have मतलब रखना।
H A V E have have मतलब क्या होता है? रखना। चलिए अब इनके मतलब समझते हैं। G I V E give give का मतलब आप समझ ही गए होंगे, जब हम कोई चीज़ किसी दूसरे व्यक्ति को देते हैं तब हम गिव का यूज़ करते हैं। जी ओ गो, गो मतलब एक जगह से दूसरी जगह पर जाना, मतलब अपनी जगह को छोड़कर किसी दूसरी जगह पर जाने के लिए हम गो का यूज़ करते हैं। ग्रो मतलब क्या होता है? बढ़ना। जब किसी भी वस्तु या किसी भी व्यक्ति में नंबर या उसके साइज़ में इंक्रीमेंट होता है, इंक्रीज होता है उसका साइज़, तब हम कह सकते हैं दैट द वर्ड कि कोई भी वस्तु जो है वो ग्रो कर रही है या कोई भी व्यक्ति ग्रो कर रहा है। G U A R D guard, guard मतलब रखवाली करना। जब किसी वस्तु या किसी व्यक्ति का, व्यक्ति की किसी दूसरी वस्तु या व्यक्ति से रख-, रक्षा करते हैं हम, उसको बचाते हैं, तब हम इस वर्ड का यूज़ करते हैं। जैसे कि डॉग्स जो होते हैं, they guard our house, they guard our house ना, तो हम क्या कहते हैं कि डॉग्स गार्ड आवर हाउस, कि कुत्ते जो हैं वो हमारे घर की रखवाली करते हैं। या we can say that soldiers guard our country, जो सिपाही होते हैं वो बॉर्डर पे हमारे देश की रक्षा करते हैं या रखवाली करते हैं, तो हम तब ये वाला वर्ड यूज़ कर सकते हैं। और लास्ट वर्ब जो हमारी है वो है हैव। हैव मतलब रखना। जब कोई चीज़ अपने पास होती है, जब कोई चीज़ का पोजीशन हमारे पास होता है, तब हम हैव का यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि आई हैव अ पेन, मेरे पास एक पेन है, तो पेन मेरे पास है, मेरा है, इसीलिए मैंने हैव का यूज़ किया। तो चलिए एक बार इन सारे वर्ब्स को हम रिवाइज कर लेते हैं। फ्लोट तैरना, फ्लो बहना, फ्लाई उड़ना, फॉलो पीछा करना, फॉर्म रूप या आकार देना, फुलफिल पूरा करना, गेट पाना या प्राप्त करना, गेट इन चढ़ना, गेट ऑफ उतरना, गेट अप उठना, गिव देना, गो जाना, ग्रो बढ़ना, गार्ड रखवाली करना और हैव रखना। तो आपका होमवर्क क्या है? आपको ये सारे वर्ब्स हिंदी और इंग्लिश में अपनी फेयर नोटबुक्स पर लिखने हैं। Okay, that's all for today. Good bye and have a nice day.